नमस्कार, मैं हूं Rishiraj Pathak और आप देख रहे हैं ऋषिराज उवाच। मैं प्रस्तुत कर रहा हूं मेरे पूज्य पिताश्री नारायण पाठक जी की रचना श्रीकृष्ण-ब्रज-होली-लीला एवं सुदामा चरित नामक नारायण-रचनावली के तृतीय खंड से एक भजन, और इस भजन का शीर्षक है झूँठौ उरहानौ। यह भजन भगवान श्री कृष्ण के द्वारा माता यशोदा से एक निवेदन, एक प्रार्थना के रूप में है और भगवान श्री कृष्ण माता यशोदा से निवेदन कर रहे हैं कि मैं अब ब्रज में नहीं रहूँगा। उसका कारण है कि जो गोपिकाएं हैं वे सब मुझ पर झूठा दोष लगाती हैं। वे मेरे विषय में यह प्रवाद फैलाती हैं कि मैंने उनका माखन खा लिया, मैंने उनके माखन की चोरी कर ली और मैं उनसे बड़ा पीड़ित हूँ, मैं उनसे बड़ा त्रस्त हूँ। तो इसलिए हे माता, मैं यहाँ ब्रज में रहना नहीं चाहता। मुझे हर प्रकार से सताया जाता है, हर प्रकार से मुझे पीड़ित किया जाता है और यह मेरी व्यथा है और इस व्यथा के चलते मैं आपसे यह प्रार्थना निवेदन कर रहा हूँ कि मैं ब्रज में नहीं रहूँगा। तो इसी भाव से ओतप्रोत यह भजन है। ब्रज की धुन में कुछ इस प्रकार है। अब नाय रहूँगो ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगो ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगो, अब नाय रहूँगो, अब नाय रहूँगो ब्रज में, अब नाय रहूँगो, अब नाय रहूँगो ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगो ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया। क्यों नहीं रहेंगे? उसका कारण, मोकू ये ग्वालिन चोर बतावे, मोकू ये ग्वालिन चोर बतावे, माखन चुरावे घन श्याम री मेरी यशोदा मैया, माखन चुरावे घन श्याम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगा ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया। और दूसरी जो शिकायत है वो कुछ इस प्रकार से है। कोई कहे यशुमति ने लियो मोल, कोई कहे यशुमति ने लियो मोल, देकर एक छदाम री मेरी यशोदा मैया, देकर एक छदाम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगा ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया।
भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि कोई जो गोपिका है मुझे चोर कहती है और कहती है कि जो घनश्याम है, जो श्री कृष्ण है, वह माखन चुराता है। कोई कहती है कि यशोदा मैया ने इसे मोल ले लिया है एक छदाम देकर, तो ये तो मेरा अपमान है, मेरे विषय में झूठा प्रवाद फैलाया जा रहा है, इसलिए मैं यहाँ ब्रज में नहीं रहना चाहता। और अगला जो प्रवाद है श्री कृष्ण जी के विषय में, अगली जो आपत्ति है वह कुछ इस प्रकार से है। कोई कहे दो दो मात पिता को, कोई कहे दो दो मात पिता को, कियो नाम बदनाम री मेरी यशोदा मैया, कियो नाम बदनाम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगा ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगा ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया। ऐसी ये ब्रज की ढीठ गुजरियाँ, ऐसी ये ब्रज की ढीठ गुजरियाँ, इनसे बचावे सदा राम री मेरी यशोदा मैया, इनसे बचावे सदा राम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगा ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया। झूठो ये उरहानो दे तो कूं, झूठो ये उरहानो दे तो कूं, इनकी तू माने आठों याम री मेरी यशोदा मैया, इनकी तू माने आठों याम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगा ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया। कृष्ण जी कहते हैं कि मैया, ये जो ग्वालिनियाँ हैं ये मेरी झूठी शिकायत तुमसे कहती हैं और तुम इनकी झूठी शिकायतों को सुन लेती हो और मान लेती हो, यह भी मेरी आपत्ति का बहुत बड़ा कारण है और मैं यहाँ ब्रज में अब नहीं रहना चाहता। और अंत में वो अपनी माता से, माता को अपने पक्ष में लेते हुए कहते हैं, कान्ह नारायण भोरो में तेरो, कान्ह नारायण भोरो में तेरो, छीऊं मैं मैया तेरे पाम री मेरी यशोदा मैया, छीऊं मैं मैया तेरे पाम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगा ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया, अब नाय रहूँगा ब्रज धाम री मेरी यशोदा मैया। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे माता, मैं कान्हा हूँ, मैं नारायण हूँ, मैं तेरा भोला बालक हूँ, मैं तेरे पैर छूता हूँ कि तू मुझे वहाँ जाने दे, मैं ब्रज में अब नहीं रहना चाहता। तो इसी प्रार्थना के साथ, इसी निवेदन के साथ यह भजन संपन्न होता है और इसमें भगवान श्री कृष्ण की जो एक पीड़ा है, जो लीला रूप पीड़ा है, वह व्यक्त हुई है। आशा है आपको यह भाव प्रीतिकर लगा होगा। अगली श्रृंखला में पुनः अगले भजन के साथ प्रस्तुत होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।